नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज आप सोच रहे होंगे कि खाने के अलावा ये क्या आ गया है, तो आज हम खाना नहीं बनाएंगे। आज मैंने बनाई है बढ़िया सी aarti की thali, वो भी सिंपल बर्तन को यूज़ करके। तो मैंने सोचा आज आपके साथ भी शेयर कर लूँ। अभी देखिए काफ़ी सारे त्यौहार आ रहे हैं, दिवाली आ रही है, तो उसमें ये बढ़िया सी aarti की थाली आप बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से भी बन जाएगी, खर्चा भी बिल्कुल नहीं है। तो सोचा मैं बना ही रही तो आपके साथ भी शेयर कर लूँ। उसके लिए देखिए ये इस तरह से बर्तन हमें चाहिए। और यहाँ पर ना देखिए एक बड़ी सी थाली, एक उससे मीडियम और उससे एक छोटी, और दो ग्लास चाहिए हमें। अब यहाँ पर ना मैंने चार्ट पेपर ले लिया है। देखिए जो हार्ड पेपर होता है ना वो, इसकी साइज़ से जो हमने तीनों प्लेट ली है ना, इसके हम तीनों साइज़ हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले पेन की मदद से सर्कल बना ले ताकि तीनों साइज़ आपको कट करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर देखिए तीन तरह की मैंने प्लेट ले ली है, सबसे बड़ी, फिर मीडियम, फिर सबसे छोटी। तीनों पर मैंने अलग-अलग साइज़ के जो सर्कल कट किए थे वो लगा लिए हैं। और ये सेलो टेप की मदद से, ये टेप की मदद से हम अच्छे से इसे चिपका देंगे। तो बस इसी तरह से तीनों प्लेट में मैंने अच्छे से आप देख सकते हैं ये टैप की मदद। और ये जो सेलो टेप है मैंने ग्रीन कलर के लिए, आप चाहे तो कोई और कलर की भी ले सकते हैं। अब ये जो प्लेट के अंदर की जो बॉर्डर है ना, उसे भी हम एक पट्टी कट कर लेंगे चार्ट पेपर में से और इसे भी हम अच्छे से चिपका लेंगे। इसी तरह से आप देख सकते हैं तीनों प्लेट में मैंने कर लिए। अब मैंने यहाँ पर ना दो ग्लास ले लिए। मेरे पास स्टील का एक छोटा ग्लास एक ही था, इसलिए मैंने कांच का उससे छोटा ग्लास ले लिया है। अगर आपके पास स्टील के दो तरह के ग्लास हैं ना, एक छोटा और एक उससे भी छोटा, तो आप वो भी ले सकते हैं। देख सकते हैं अब एक प्लेट के ऊपर मैंने ये स्टील का ग्लास रख दिया है और ये जो स्टील के ग्लास के किनारे है ना, इस पर हम डबल साइडेड सेलो टेप लगा लेंगे। ये डबल साइडेड जो टेप आती है ना वो लगा लेनी है और उसके ऊपर का जो ये पार्ट है वो निकाल कर इसे ग्लास को उल्टा करते हुए चिपका लेना है। अब इसके ऊपर भी हम ये डबल साइडेड टेप लगा लेंगे और इसके ऊपर ये मीडियम साइज़ की जो प्लेट है ना वो लगा लेंगे। उसके बाद ये जो छोटा सा ग्लास है इसके किनारों पर भी मैंने ये टैप लगा ली थी। सेम प्रोसेस हम ये जो लास्ट वाली छोटी सी प्लेट है उसे भी लगाकर थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने ग्लू गन ले ली है, आप फेविकॉल की मदद से भी ये चिपका सकते हैं। ये नॉर्मल देख सकते हैं, ये जो लेस आती है हमारे घर पर होती है, तो बस आप कोई भी लेस लगा सकते हैं या कोई भी पेपर की मदद से भी कलरफुल पेपर्स भी लगा सकते हैं। ये छोटा सा सबसे ऊपर मैंने दिया रख दिया है और ये जो हर प्लेट की जो साइड्स है ना उस पर हम अलग-अलग तरह के फूल डाल देंगे। ताज़े ताज़े फूल डाल दीजिए और ये तैयार है कम खर्च में और बहुत ही आसानी से aarti की थाली। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो बताइए कैसी लगी कमेंट्स में। Thank you for watching.